नमस्कार, VIRAT 24 NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ हिना। एक बार फिर हाजिर हूं एक ऐसी खबर लेकर जो एक ऐसे जनप्रतिनिधि से जुड़ी हुई है जो हाल ही में कई धाराओं में आरोपी बनाए गए हैं और फरारी काट रहे हैं, जिन्हें न्यायालय से राहत नहीं मिली है। खबर SEMARIYA विधायक KP TRIPATHI से जुड़ी हुई है। दरअसल रीवा जिले के अपने कारनामों के लिए चर्चित विधायक KP TRIPATHI आरोपी बनाए जाने के बाद कोर्ट में हाजिर नहीं हुए। विधायक को सिरमौर न्यायालय ने आठ दिसंबर को हाजिर होने के लिए सम्मन जारी किया था, लेकिन विधायक KP TRIPATHI न्यायालय में उपस्थित नहीं हुए। इतना ही नहीं, पुलिस ने विधायक KP TRIPATHI के भोपाल में होने की बात न्यायालय से कही। आरोपी विधायक KP TRIPATHI के द्वारा अपर सत्र न्यायाधीश के न्यायालय में निगरानी लगाई गई थी, लेकिन आपत्तिकर्ता अधिवक्ता राजेश सिंह की दलील सुनकर अपर सत्र न्यायाधीश सिरमौर ने जनप्रतिनिधियों के आपराधिक मामलों के विचरण के लिए स्पेशल कोर्ट गठित होने का हवाला देते हुए निगरानी खारिज कर दी और अपने क्षेत्राधिकार में न होने की बात कही है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के चार जिलों इंदौर, भोपाल, ग्वालियर एवं जबलपुर में विशेष न्यायालय गठित किए गए हैं और उच्च न्यायालय जबलपुर के उक्त नोटिफिकेशन के अनुसार जबलपुर में गठित विशेष न्यायालय में रीवा जिले का क्षेत्राधिकार आता है और उसके अनुसार रीवा जिले के जनप्रतिनिधि से संबंधित आपराधिक मामले की सुनवाई जबलपुर में गठित न्यायालय में होगी। आपको याद दिला दें कि SEMARIYA विधायक KP TRIPATHI के द्वारा सिरमौर जनपद के मुख्य कार्यपालन अधिकारी सुरेश कुमार मिश्रा पर अनावश्यक दबाव बनाकर भुगतान कराना चाहते थे, ना करने पर धमकी दी गई थी और उसके बाद साजिश रचकर अपने अन्य एक दर्जन सहयोगियों के द्वारा प्राणघातक हमला करवाया था। उस मामले में पुलिस ने सत्ताधारियों के दबाव में आकर विधायक KP TRIPATHI को आरोपी नहीं बनाया, लेकिन जब चालान पेश करने का नंबर आया तो मुख्य कार्यपालन अधिकारी सुरेश मिश्रा के द्वारा आपत्ति दर्ज कराई गई थी, जिस पर न्यायालय ने विधायक KP TRIPATHI के खिलाफ तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस, दो सौ चौरानवे, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ तैंतीस की धाराओं का विधायक KP TRIPATHI को आरोपी माना और मामला संज्ञान में लिया था। इतना ही नहीं, न्यायालय ने विधायक KP TRIPATHI को आठ दिसंबर को कोर्ट में हाजिर होने का सम्मन जारी किया था, लेकिन रीवा जिले की पुलिस जो विधायक KP TRIPATHI को बचाव के लिए उनका नाम तक नहीं लिया था, वह सम्मन कैसे तामील कर सकती है। विधायक KP TRIPATHI लगातार रीवा जिले में शहर से लेकर गांव तक कार्यक्रमों में शामिल हो रहे हैं और सोशल मीडिया में फोटो भी अपलोड कर रहे हैं, लेकिन रीवा की वह पुलिस जो कई किलोमीटर दौड़कर अपराधियों को पकड़ती है, भारी घेराबंदी के बीच तस्कर फरार हो जाते हैं। छोटे छोटे मामलों में वाहवाही लूटती है। वह विधायक के सामने ऐसे नतमस्तक हुई कि संबंध तक तामील नहीं कर पाई। पूरे मामले को लेकर आपत्तिकर्ता के वकील राजेश सिंह ने बताया कि न्यायालय के द्वारा विधायक KP TRIPATHI को आरोपी बनाए जाने के बाद विधायक ने हाईकोर्ट की शरण में पहुंचे थे, लेकिन वहां बाद में अपना केस विड्रॉ कर लिया। वहीं सिरमौर अपर सत्र न्यायाधीश के यहां निगरानी लगाई थी, जहां सुनवाई करते हुए विद्वान न्यायाधीश ने पुराने आदेश को ना तो खारिज किया और ना ही आगे कोई सुनवाई की, बल्कि न्यायाधीश ने स्पष्ट आदेश दिया है कि विधायक KP TRIPATHI जनप्रतिनिधि की श्रेणी में आते हैं, इसलिए उनके मामले की सुनवाई विशेष न्यायालय में की जाए। पुनर्निरीक्षण याचिका के गुण दोषों पर विचार किए जाने की क्षेत्राधिकारिता इस न्यायालय को नहीं है और पुनर्निरीक्षण याचिका गुण दोषों पर विचार किए बिना ही इस न्यायालय में प्रचलनशील न होने के कारण निरस्त की जाती है। सबसे बड़ी बात यह है कि विधायक KP TRIPATHI जिस तरह से साजिश रचकर जनपद सीओ के ऊपर प्राणघातक हमला करवाया और आरोपी बनाए गए, अब उनके द्वारा न्यायालय की अवमानना की जा रही है। अगर विधायक KP TRIPATHI निर्दोष हैं तो फिर उन्हें न्यायालय में उपस्थित होना चाहिए था और न्यायालय का सम्मान करना चाहिए था, लेकिन विधायक KP TRIPATHI पुलिस प्रशासन के सहयोग से फरारी काट रहे हैं। वहीं छोटे छोटे मामलों में आम जनता को सलाखों के पीछे पहुंचाने वाली जिला पुलिस को विधायक KP TRIPATHI दिखाई नहीं दे रहे हैं। रीवा के विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होने वाले आरोपी विधायक को पुलिस भोपाल में होने की बात कहकर बचाने का प्रयास कर रही है, लेकिन जिस तरह से न्यायालय ने विधायक KP TRIPATHI पर शिकंजा कसा है, उससे नहीं लगता कि अब अपराध कर बचने वालों को कोई राहत मिलने वाली है। आपको यह भी बता दें कि विधायक उस समय आरोपी बनाए गए जब पुलिस प्रशासन अपराधियों को बचाने के लिए नब्बे दिन तक डायरी पेश करने के मूड में नहीं थी, लेकिन पीड़ित सीईओ ने आपत्तिकर्ता वकील ने आपत्ति दर्ज कराई तो खुलासा हुआ और सीईओ कांड के मुख्य सूत्रधार SEMARIYA विधायक KP TRIPATHI आरोपी बने। आइए आपको सुनाते हैं आपत्तिकर्ता के अधिवक्ता राजेश सिंह को कि पूरे मामले में लेकर उन्होंने किस तरह से खुलासा किया, किस तरह से विधायक आरोपी बनाए गए और आगे की प्रक्रिया के लिए न्यायालय ने क्या आदेश दिया है।
हमारे साथ अधिवक्ता राजेश सिंह जी हैं, जिन्होंने जनपद सीओ सिरमौर के मामले में पैरवी की थी और विधायक KP TRIPATHI के खिलाफ मामला दर्ज हुआ। विधायक KP TRIPATHI को न्यायालय ने तलब किया था, लेकिन विधायक KP TRIPATHI नहीं पहुंचे हैं। तो आइए जानते हैं कि क्या मामला हुआ और आगे न्यायालय ने क्या संज्ञान लेते हुए क्या निर्णय किया। वकील साहब, आपने जो मामले को सामने लाया, क्या हुआ है? तलब किया गया था विधायक को।
जी, इसमें थाना SEMARIYA से को नोटिस जारी की गई थी कि विधायक KP TRIPATHI को आठ बारह दो हज़ार बाईस को न्यायालय में हाजिर रखें। उनके द्वारा ये प्रतिवेदन दिया गया है कि विधायक अभी वर्तमान में यहाँ क्षेत्र में रीवा जिले में नहीं है, कहीं बाहर हैं और आगे अन्वेषण के लिए उन्होंने एक आवेदन दिया है कि मुझे समय दिया जाए क्योंकि मैं अन्य कार्य में व्यस्त था। और विधायक द्वारा इस जो मजिस्ट्रेट साहब द्वारा ऑर्डर किया गया था उसके विरुद्ध निगरानी फाइल किए थे संतोष चौहान अपर सत्र न्यायाधीश महोदय के यहाँ। तो कल उन्होंने निगरानी उनकी निरस्त कर दी है कि इस कोर्ट को क्षेत्राधिकार नहीं है और न्यायालय न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी सिरमौर के ऑर्डर में कोई अवैधानिकता नहीं है और उसमें इस कोर्ट को अधिकारिता नहीं है।
किस तरह से मामला सामने आया, पहले से ही बचाव करती रही और उनको आरोपी नहीं बनाया गया था, उसके बाद न्यायालय ने संज्ञान में लिया और आरोपी बनाया गया। इसके बाद ही अगर ये पुलिस कहे कि वो मौजूद नहीं है नहीं है जबकि यहाँ देखने में मिल रहे थे, रीवा में थे, तो इस मामले में भी न्यायालय कुछ है।
नहीं, उसके लिए हमने एक आवेदन फाइल किया है और उनके फेसबुक का, का वो प्रिंट निकाल के दिए हैं कि वो यहाँ रीवा में ही मौजूद हैं, बल्कि जानबूझकर पुलिस जो है उनको बचाने का प्रयास कर रही है और प्रकरण में जो साक्ष्य आए हैं उनको मिटाने का मिटाने की कोशिश पुलिस द्वारा की जा रही है। उसके संबंध में हमने आवेदन दिया है, उसी आवेदन पर विचार हेतु आगामी डेट में उस आवेदन पर विचार न्यायालय द्वारा किया जाएगा।
तो पूरा मामला कैसे सामने आया, कैसे पता चला? पुलिस पूरा लीपापोती करने के विचार में थी, नाम नहीं जिक्र किया। जो अगला फैसला है तो उसमें साफ न्यायालय ने माना कि आप ना भी ये कहा कि जांच चल रही है, ना ही ये कहा कि वो आरोपी नहीं है। तो कैसे पूरा मामला सामने आया जल्दी?
जी, उसमें हमको <clears throat> सी ओ साहब ने कहा था कि आप हमारी तरफ से पैरवी करिए और जब हमने एक सौ छप्पन तीन का आवेदन लगाया कि पुलिस द्वारा जो है तो जानबूझकर अन्वेषण उपरांत न्यायालय में अभियोग पत्र नहीं प्रस्तुत कर रही है, पुलिस का प्रयास है कि हम अभियोग पत्र नहीं पेश करेंगे, जो अभियुक्त जेल में है उनकी बेल न्यायिक मजिस्ट्रेट से मिल जाएगी। तो न्यायालय ने उनसे प्रतिवेदन मांगा। जब प्रतिवेदन मांगा तो फिर वो चालान पेश किए और जब चालान पेश किए तो उस दौरान हमने धारा एक सौ नब्बे सी आर पी सी का आवेदन फाइल किया कि चूँकि आरोपी जो मुख्य इस पूरी घटना के सूत्रधार हैं KP Tripathi जी, उनको पुलिस बचाने का प्रयास कर रही है, जबकि प्रकरण में ऐसे साक्ष्य मौजूद हैं जिनके द्वारा घटना कारित कराई गई है। इसको ध्यान में रखते हुए न्यायालय ने जो प्रकरण में तथ्य मौजूद थे, जो साक्ष्य मौजूद थे, इसके आधार पर उनके विरुद्ध संज्ञान लिया है और इसी संज्ञान के बाद नोटिस है।
तो अभी आज जो फैसला निर्णय हुआ सिरमौर न्यायालय में, न्यायाधीश ने कहा है कि विशेष न्यायालय में, अब आगे क्या प्रक्रिया होगी, किस तरह से माना जाता है, क्या आगे प्रक्रिया रहती है, कैसे वो न्याय मिल पाएगा सी ओ?
जी, इसके लिए क्या है, विशेष कोर्ट का M P M L A के लिए माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशानुसार स्पेशल कोर्ट का निर्धारण किया गया है। स्पेशल कोर्ट में मामला ये चला जाएगा और वहाँ विचारण होगा और सी ओ साहब को न्याय मिलेगा।
जो और आरोपी है विधायक का तो वहाँ न्यायालय चलेगा, तो क्या और जो आरोपी हैं उनके मामले की पूरी सुनवाई होगी या पूरा प्रकरण वहाँ सुनवाई होगा? क्या
नहीं, जहाँ तक मुझे जानकारी है कि पूरा प्रकरण ही यहाँ से उठ के चला जाएगा, सबका मामला वहीं चलेगा विशेष कोर्ट में।
और तो यहाँ से जो निर्णय मिल गया है कि मतलब यहाँ के न्यायाधीश ने मान लिया कि ये चूँकि जनप्रतिनिधि विधायक के हमने कहा तो इसलिए विशेष न्यायालय में ही सुनवाई हो, वहाँ की सुनवाई के योग्य ही प्रकरण है।
जी जी, इसके लिए तो इनकी निगरानी में ऐसा ऑर्डर हुआ है। अभी लोअर कोर्ट ने ऐसा कोई ऑर्डर नहीं किया है। अभी तो उनके आवेद जो उनका ऑर्डर है कि पहले तो हाजिर हों, हाजिर होने के बाद फिर हो।
तो क्या गिरफ्तारी वारंट भी जारी कर सकते हैं न्यायालय?
हाँ बिल्कुल अवश्य करेंगे अपनी गिरफ्तारी वारंट। ये फरार रहेंगे या वो होंगे तो फिर बाद में अगर न्यायालय को लगेगा।
क्योंकि जो निचली अदालत का जो फैसला हुआ था उसमें कोई निर्णय नहीं हुआ, ना तो उसको रिजेक्ट किया गया है, ना तो उसमें उनकी रिवीजन स्वीकार की गई है। यहाँ से मार्गदर्शन दिया गया कि आप उचित अदालत वहाँ जा सकते हैं। तो निश्चित तौर पर जहाँ पर मामला चल रहा था तो वहाँ तो मामला वह चल रहा।
हाँ, वो यहाँ ऑर्डर इन्होंने ये कर दिया है कि मुझे इस आवेदन पर कोई सुनवाई का क्षेत्राधिकार प्राप्त नहीं है। और केपी विधायक जी द्वारा माननीय उच्च न्यायालय में भी निगरानी पेश की थी और उसको विड्रॉ भी कर लिए हैं। अब देखते हैं वो कहाँ जाएंगे, जो भी जाए।